हेलो दोस्तों, सलाम। स्वागत करता हूं आपको मेरे इस चैनल में। उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे ही होंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरुआत करते हैं। आज का वीडियो आपके लिए लेके आया हूं एक बजट सेगमेंट का एक ज़बरदस्त फ़ोन, जो कि आपको बजट सेगमेंट में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस के साथ, बहुत अच्छा एक कॉम्बिनेशन के साथ आपको देखने को मिलेगा। वो भी आपको ये जो वेरिएंट मैं बताने वाला हूँ, यही वेरिएंट आपके लिए सबसे बेस्ट होगा, क्योंकि इसका अगर अपर वेरिएंट लेंगे तो ये वैल्यू फॉर मनी नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, लेकिन ये जो वेरिएंट बताने वाला हूँ, ये वेरिएंट आपके लिए बेस्ट वैल्यू फॉर मनी के साथ, बेस्ट कॉम्बिनेशन के साथ ही आपको मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ते बढ़ते हैं। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो चलेगा वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए वीडियो को आगे बढ़ा के लिए आज लेके आ गया हूँ एक Poco M4 Pro, जो कि ऐसे तो आपको पता होगा कि ये एक रिब्रांडेड ही है, Redmi का रिब्रांडेड फ़ोन है।
तो दोस्तों आप
लेकिन हम हमें उससे क्या मतलब, चाहे रिब्रांडेड हो चाहे किसी भी हो, बाहर भी जितना चले अंदर भी जितना चले, हमें कुछ फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। क्योंकि अगर हमें एक अच्छा कॉम्बिनेशन में बहुत अच्छा फ़ोन मिलने वाला है तो हमें क्या फ़र्क, चाहे नाम कुछ भी आए, चाहे Redmi के नाम से आए या poco के नाम से आए, हमें ऐसे कुछ इशू होने वाला नहीं है। तो चलिए आज इसके बारे में जानते हैं, ये फ़ोन कैसा है, क्या है इसका स्पेक्स और क्या है इसके प्रॉन्स है, क्या इसके कॉन्स है, उसके बारे में जानते हैं। तो हम पहले उस पर आपको डिस्प्ले बताएंगे, फिर आपको परफॉर्मेंस बताएंगे, फिर कैमरा सेगमेंट में जाएंगे, फिर बाकी other build quality, battery materials, क्या क्या स्पेसिफिकेशन एक्स्ट्रा दिया है, क्या क्या टेक्नोलॉजी इसमें ऐड हुआ है, सबके बारे में आपको डिटेल्स बताते जाएंगे।
वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए वीडियो को स्टार्ट।
तो कर
पहले नंबर पे है डिस्प्ले। दोस्तों दोस्तों इसके इसमें आपको डिस्प्ले में 6.6 इंच का एक I P S L C D panel plus F H D plus आपको देखने को मिलता है, जो कि एक 90 हर्ट्ज़ का पैनल है। तो आपको दोस्तों ये जैसे कि एक बजट सेगमेंट का फ़ोन है तो इसमें भी आपको एमोलेड नहीं मिल रहा है, लेकिन इसमें जो एल सी डी पैनल मिल रहा है, ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ख़राब होगा, आपको व्यूइंग एंगल अच्छा नहीं मिलेगा। हाँ, एमोलेड के मुकाबले थोड़ा कम होगा, लेकिन आपको ये इसमें आपको वीडियो व्यूइंग एंगल, वीडियो जो मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस है आपको ख़राब होने वाला नहीं है, क्योंकि इसमें आपको एक बेनिफिट ये है कि आपको इसमें स्टेरियो स्पीकर मिलता है। मतलब सोच सकते हैं इस सेगमेंट में, इस प्राइस सेगमेंट में आपको कहीं पे भी स्टेरियो स्पीकर देखने को नहीं मिलता है। ये ऐसा फ़ोन है जिसमें आपको स्टेरियो स्पीकर देखने को मिलता है। हाँ, लाउडनेस बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन स्टेरियो स्पीकर देखने को मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि आपका मल्टीमीडिया थोड़ा अच्छा होने वाला है।
तो दोस्तों
तो ये एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, आउटडोर में आपको थोड़ा सा इशू आएगा, आउटडोर में ज़्यादा इशू नहीं आएगा, क्योंकि राइजिंग अगर ज़्यादा सनराइज़ होते होगा तो आपको थोड़ा देखने में इशू आता होगा, क्योंकि सबको पता है आईपीएस में ऐसा नहीं होता। लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरा लो बजट का आईपीएस दिया गया, अच्छा बजट का आईपीएस पैनल एक दिया गया है जो कि देखने में अच्छा है, आउटडोर में भी आपको काफ़ी हद तक देखने को मिलेगा।
तो आपको कंक्लूजन ये है कि आपको इसमें मल्टीमीडिया व्यूइंग एंगल और जो भी आपको टोटल कॉम्बिनेशन आता है वो आपको एक अच्छा मिलने वाला है। ऐसा नहीं है कि पूरा बुरा मिलने वाला है, अच्छा मिलने वाला है। सेकंड में आता है परफॉर्मेंस। इसमें डायमंड सिटी का 810 प्रोसेसर दिया गया है जो कि एक 5G processor है। इसमें इंटरनेशनली थर्टीन बैंड्स है, लेकिन पता नहीं इंडिया में क्यों सेवन बैंड्स का ही अलाउ है। मतलब जो आपको फाइव जी का जो बैंड मिलने वाला है ना, इंडिया में आपको स्पेशली सेवन बैंड्स मिलेगा, लेकिन इंटरनेशनली ये थर्टीन बैंड्स का है। इसका पूरा डिटेल्स में लिखा गया है ऑलरेडी। तो ये जो एट टेन प्रोसेसर है, ये ऐसा नहीं है कि ये ट्राइड एंड टेस्टेड बहुत अच्छा प्रोसेसर है, बजट सेगमेंट का एक ज़बरदस्त प्रोसेसर है। इसका अंतुतु बेंचमार्क और तीन लाख का करीब आता है, कभी कभार तीन लाख फिफ्टी थाउजेंड के आसपास भी चला जाता है।
बीजीएमआई हो गया ये
तो या सीओडी हो गया, आप इसमें मीडियम सेटिंग में फोर्टी एफ पी एस तक ईजिली गेमिंग कर सकते हैं। इसमें आपको स्मूथ और एच डी में सपोर्ट आपको मिल जाएगा, एच डी आर तो नहीं जाएगा, एच डी तक आपको आराम से इजीली गेमिंग कर सकते हैं। और ये ऐसा प्रोसेसर नहीं है कि ये एक ट्राइड एंड टेस्टेड और कैपेबल प्रोसेसर है जो कि मीडियम सेगमेंट में आपको बहुत अच्छा प्रोसेसर के साथ सब कुछ आपको क्लीन परफॉर्मेंस देता है। हाँ, out of the box Android 11 का सपोर्ट आता है, अभी तक एंड्रॉइड 12 आ जाना चाहिए, लेकिन पता नहीं क्यों एंड्रॉइड 11 का सपोर्ट आ रहा है। इसका मतलब ये है कि इसमें आपको जनवरी का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलेगा। लेकिन दिक्कत वाला बात यह है कि आपको मेजर अपडेट दो या तीन मिलने वाला है, क्योंकि 12 और 13 मिल सकता है या तो 12 13 14, लेकिन मेजर अपडेट 2 ही मिल सकता है, तो 12 और 13 हो सकता है। अगर यहाँ पर अगर एंड्रॉइड 12 आ जाता तो आपके लिए बेहतर ये होता कि आपको आराम से 13 और 14 भी मिलने के चांसेस ज़्यादा थे, लेकिन पता नहीं इन फ्यूचर आपको शायद मिल सकता है, तो ये बोल नहीं सकते अभी, क्योंकि मोबाइल तो अभी आया है। लेकिन ऐसा नहीं है, और पहले से काफ़ी इंप्रूव हुआ है एम आई यू आई, जो कि पोको के फ़ोन्स में ज़्यादातर पहले जितने भी आपको एडवर्टाइजमेंट देखने को मिलता था, जितना भी लेगी इशू था, इस बार वो घट चुका है और एडवर्टाइजमेंट देखने को नहीं मिलता है। हाँ, मीडियम सेगमेंट का फ़ोन है, ये जो प्रोसेसर है इसको अच्छा से कैपेबल करता है। ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा लेगी इशू होगा, हाँ थोड़ा बहुत तो होता है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं है कि आपको लेगी इशू कराएगा। इसमें आपको four G B, sixty four G B, four G B, one twenty eight G B and six G B, one twenty eight G B का देखने वेरिएंट देखने को मिलता है। इसमें U F S two point one का स्टोरेज देख, टू पॉइंट वन बोल रहा हूँ, सॉरी टू पॉइंट टू का स्टोरेज देखने को मिल रहा है। लेकिन मेरे हिसाब से ये है कि आप four G B, sixty four G B लीजिए, क्योंकि ये आपके लिए वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट रहेगा, क्योंकि इससे ऊपर वेरिएंट का प्राइस बढ़ते रहता है। हाँ, ये पता नहीं इन फ्यूचर ये बढ़ सकता है, क्योंकि ये बीच में स्टार्ट हुआ है, शाओमी का जितना भी फ़ोन है वो पाँच सौ पाँच सौ करके बढ़ाते ही रहते हैं, तो अभी पता नहीं क्यों। लेकिन अभी जो प्राइस सेगमेंट है ये सबसे अच्छा प्राइस सेगमेंट है और वैल्यू फॉर मनी है, क्योंकि फोर जी बी सिक्सटी फोर लीजिए चाहे four G B one twenty eight G B, दोनों में सेम ही सब कुछ आपको मिलेगा, खाली थोड़ा इसमें स्टोरेज कैपेबिलिटी ज़्यादा मिलेगा। लेकिन इसमें एक चीज़ बेनिफिट ये है कि इसमें आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को मिलता है, जिसमें आपको जिसमें आप एक सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, तो ईजिली आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, ऐसा कुछ इशू होने वाला नहीं है।
तो दोस्तों थर्ड में आता है कैमरा। तो इसका, इसमें आपको मिल रहा है 50 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल। ये अच्छा काम किया है poco ने कि इसमें आपको 50 और 8 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल दिया ही नहीं है। चाहे बजट सेगमेंट का फ़ोन है लेकिन इसमें 2 मेगापिक्सल दिया ही नहीं, ज़रूरत ही नहीं है। 50 megapixel plus 8 mega, 50 megapixel primary और 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल देखने को मिलता है। ये दोनों में से ही आप 1080p और 60 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और आपको फ्रंट में eight zero, one zero eight zero P thirty F P S तक आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। लेकिन इस, आपको पता है बजट सेगमेंट का फ़ोन है तो हाँ ऐसा नहीं है कि ख़राब दिया, लेकिन इसका एक बार आप क्लिक कर रहे हैं पिक्चर ना, तो ये पिक्चर थोड़ा पहले तो ब्लरी आ रहा है, लेकिन बाद में ऑप्टिमाइज़ करके ये प्रोसेसर इतना अच्छा है, उसको इतना ऑप्टिमाइज़ किया गया है, लेकिन ये बाद में उसको ऑप्टिमाइज़ करके फ़ोटो को पोस्ट प्रोसेसिंग जो काम होता है ना फोटोज़ का, आप अगर जब क्लिक करते हैं तब फोटोज़ अलग होता है, लेकिन बाद में आप जब गैलरी में शो करते हो वो चेंजेस होता है। तो यही चीज़ होता है, फ़ोटो एक बार आप क्लिक कर रहे हैं तो आफ्टर पोस्ट प्रोसेसिंग के बाद ये फ़ोटो आपको क्लैरिटी और उसमें बहुत अच्छा उतर रहा है। हाँ थोड़ा आर्टिफिशियल कलर बूस्टेड तो हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है आपको Xiaomi का जैसा कैमरा क्वालिटी मिलता है वैसे ही कैमरा क्वालिटी आपको इसमें मिलने वाला है। नो डाउट ये बजट सेगमेंट का फ़ोन है तो आपको इसका कैमरा आपको निराश करने वाला नहीं है, बहुत अच्छा सेगमेंट का फ़ोन आने वाला है। चाहे आप सेल्फी पे लीजिए चाहे आप प्राइमरी पे लीजिए, बैक में ये दोनों ही आपको बहुत अच्छा क्वालिटी देने वाला है। ऐसा नहीं है कि आपको निराश करेगा, इस सेगमेंट में आपको बहुत अच्छा क्वालिटी देने वाला है। तो फोर्थ में आता है बिल्ड क्वालिटी। तो दोस्तों इसमें फ्रंट में आपको गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन मिलता है, बैक में आपको प्लास्टिक बैक मिलता है। लेकिन इसमें एक अच्छा है poco का जो जैसे एम थ्री सीरीज़ आया था उसमें भी और इसमें भी जैसे आपको दोनों ही में ही एक बहुत अच्छा डेडली कॉम्बिनेशन मिल रहा है, जो कि है येलो के साथ पीछे में जो कैमरा बम्प रहता है ना उसमें जो कलर कोडिंग रहता है वो देखने में बहुत अच्छा लगता है। चाहे आप ब्लू और ब्लैक लीजिए, चाहे येलो ब्लैक लीजिए, चाहे आप इसमें सॉरी ब्लैक हो, तीन कलर आता है इसमें, ब्लैक ब्लू एंड येलो, तीनों ही आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, ऐसा कोई इशू होने वाला नहीं है। इसमें आपको I P fifty three का रेटिंग मिलने वाला है, जो कि डस्ट एंड स्प्लैश प्रूफ को सपोर्ट करता है। इसमें आपको 5000 थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिलता है। हाँ, मोबाइल अंडर 200 ग्राम है, 195 ग्राम का फ़ोन आता है, लेकिन इसमें आपको कोई कंजूसी नहीं है, 5000 थाउजेंड एम एच का बैटरी दिया गया है। उसके साथ 33 वाट का मोबाइल चार्जर भी इसके साथ इंक्लूडेड है। और एक लेजेंडरी फीचर यहाँ पर दिया गया है, इसको लेजेंडरी फीचर बोला क्यों जा रहा है, क्योंकि आजकल ये गायब होते जा रहा है। ये 3.5 पॉइंट फाइव एम एम जैक जो कि इसमें देखने को मिलता है। इसमें वाईफाई फाइव का, वाईफाई सिक्स का सपोर्ट है, ब्लूटूथ 5.1 का सपोर्ट आता है, एन एफ सी इसमें दिया गया है, उसके साथ इसमें एफ एम रेडियो तक आता है और जितना भी सेंसर है सारा कुछ इसमें दिया गया है। तो ये फ़ोन एक बजट सेगमेंट में अंडर 15,000 में आपको एक बहुत अच्छा सब कुछ कॉम्बिनेशन मिला के आपको बहुत अच्छा एक स्पेक्स दे रहा है। इसका मतलब ये है कि ये फ़ोन आपके लिए वैल्यू फॉर मनी है और आप इसको आराम से इजीली परचेस कर सकते हैं। तो आप फ्लिपकार्ट पे या अमेज़न पे जाके इसको परचेस कर सकते हैं, आपको कोई इशू होने वाला नहीं है। ये फ़ोन आपको ईजिली मिल जाएगा और आप four G B sixty four G B variant ही लीजिए, आपके लिए सबसे अच्छा वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट होने वाला है। तो ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।